दोस्तों सुबह सुबह बिस्तर से उठते ही अगर हमें एक कप चाय मिल जाए तो मजाई आ जाता है लेकिन दोस्तों आपने कभी सूचा भी नहीं होगा कि सुबह के समय खाली पेट चाय पीने से शरीर को क्या नुकसान पहुँचता है दोस्तों इस दो मिनिट की वीडियो में आपका बहुत बड़ा फवाइदा होने वाला है इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों आजकिल की भाग दौड भरी जिन्दगी में हम अपने शरीर का चाहे कितना भी ध्यान रखें मगर फिर भी हमारी ऐसी आदते होती है जो धीरे धीरे हमारे शरीर को बीमारियों का घर बना देती है हमारे अच्छे बहले शरीर को न जाने कब कैंसर, दिल की बीमारी, शूगर जैसी बीमारियां लग जाती है जिसका हमें पता भी नहीं चलता दोस्तों हमारे भारत देश में शहर और गाओं को मिला कर तकरीबन 80 प्रतेशत लोगों के दिन की शुरुवात सुभ़े चाय से होती है और सुभ़े के समय जब हम उठते हैं तो हमारे शरीर ऐसी अवस्ता में होता है जिसे उर्जा के लिए कार्बोहाइड्रेड और प्रोटीन की जरूरत होती है क्योंकि हमारा रात का खाया हुआ खाना सुभ़े तक पच जाता है और शरीर को शक्ती के लिए खाने की जरूरत पढ़ती है लेकिन हम जब उस समय चाय पी लेते हैं तो चाय में कैफीन की मातरा ज़ादा होने के कारण हमारे शरीर पर बहुती बुरा प्रभाव पढ़ता है चाहे में मौजूद कैफीन हमारे शरीर में एसिड की मात्रा को बढ़ा देता है जिसके कारण अलसर और एसिडिटी की प्रॉब्लम हो जाती है अगर आपका पेट सही नहीं होगा तो इस कारण से आपके शरीर में कई बीमारियां उत्पन होने लगती है सुबह के समय आप चाहे ब्लैक टी पीते हैं या दूद वाली चाहे लेकिन दोनों से आपके शरीर में नुकसान होते हैं अगर आप दूद वाली चाहे पीते हैं तो इससे आपके शरीर में मौजूद एंटि ऑक्सिडेंट्स खत्म हो जाते हैं जिससे आपके शेरीर को फायदा होने की बजाए कमजोरी और सुस्ती होने लगती है। अगर आप खाली पेट ब्लैक्टी पीते हैं तो इससे आपका पेट फूलने और गैस जैसी समस्या हो सकती है। खाली पेट चाय पीने के कारण आपके शेरीर प्रूटीन की मातरा को अच्छे से पजानी पाता जिसके कारण कुपोशन के लक्षन नजर आने लगते हैं। जैसे कि उम्र से पहले बालों का जढ़ जाना, आखों का कमजोर हो जाना, कमर में धर दर्याना, औरतों में केल्चिम की कमी आने लगती है, इससे शरीर में मोटा वब बढ़ता है और पुरुशों में प्रूस्टेट कैंसर होने का खत्रा बढ़ जाता है। इसलिए दोस्तों अगर आप खाली पेट चाय पीते हैं तो इसे पीना बंद कर दीजिए। अगर फिर भी आपको चाय पी नहीं हैं तो चाय के साथ किसी चीज का सेवन कर ले। सलेक्ट भी कर देना।